वेल्कम बाक आफ्टर दो ब्रेक आप देख रहे हैं आपका अपना फेवरिट शो संगिनी फुर टोडेइज विमिन वैसे तो सारे सब्जेक्स बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं लेकिन अगर हमें एक बहतर करियर चाहिए तो माट्स के इंपॉर्टेंस किसी से छुपी नही नहीं है जितना जाथा मार्स के मईतिंस भरती जा रही है उतना ही जादा बच्शों के मंद में घ्राफ को लेकर फ्षीयर भी बढ़ता जा रहा है तो कैसे करने में k вас क्लें चाहिए पर के ogramषी टvraig जा रहा कहा जाता है math सिर्फ calculation का खेल होता है लेकिन यह जो खेल है यह काफी tricky होता है और बच्चों में एक डर पैदा करता है क्यों बच्चे माच से डरने लगे हैं अच्छे डरने इसलिए लगे हैं कि एक तो important चीज है इस आपने बताया है कि parents को लगता है बहुत important है जब बहुत important ह है तो हमारा बच्चा उसमें सबसे बढ़िया रहे एक्सल करें इसकी importance academics में exam में स्कूल में क्या number मिल रहा है उससे है आगे चल के life में completion है वहां पे आना है completion नहीं भी दे रहे हैं तो normal आपको जो lifestyle है उसमें maths का use है इसलिए important है अब समस्य यह होती है कि मान लीजे parents खुद ह अनि कौन सी मुसीबत थी जो हमारे उपर आगे तो उस तरह से मैट्स का एक हवब बनने लगता है जरा सी performance करबढ़ हुई तो उस पे आपने जादा उसको डाटना शुरू कर दिया या critical comment जादा हो गए तो वहां से फिर उसके अंदर maths का phobia या इस तरह की situation स्टार्ट हो सकत लेकिन मैट्स के डर की जहां तक बात करें तो यहां पर डर सिफ डर नहीं रह जाता बच्चे मैट्स से भागने भी लगते हैं ऐसी condition में कहां खराबी आ जाते हैं डर थोड़ा डर बिल्कुल ठीक है जब थोड़ा डर होगा तभी तो बच्चा परफॉर्म करेगा या कोई तो इससे अच्छा है कि वह चीज अटेम्ट ना करो तो उससे फिर बच्चा आइसोलेट होने लगता है दूरी बनाने लगता है इंस्टेड ऑफ कि उसमें घुसके उसको सॉल्व करें अवाइडिंग अप्रोच करने लगता है तो फिर समस्य कर जाती है तो जैसे हम पेरिं पेरिंट्स अपने बच्चे को इंडिविजली देख रहे हैं टीचर ग्रूप में देख रहा है तो यह सोच लेना कि स्कूल भेज दिया अच्छे स्कूल में दाखला करा दिया और आप सब ठीक हो जाएगा ऐसा नहीं है आप अपने बच्चे पर ध्यान दीजिए अगर कि आप बच्चे के टीचर से मिले कोई भी रिसपॉंसिबल टीचर इस तदे की चीजों के लिए बहुत ही रिसेप्टिव होगा जब पैरेंट्स जाते हैं कि मेरे बच्चे को यह समझे तो तो तीचर को भी लगता है कि बच्चे इंट्रेस्ट ले रहा है तो टीचर उच्छ तो पेरेंट्स और टीचर का इंटरेक्शन, चाइल्ड बींग का फोकस ऐसा करने से आप उसके अच्छे से सॉलुशन पे जा सकते हैं तो जो मॉनिटरिंग के आपने बात की, क्या प्रोसेस रखना चाहिए पेरेंट्स को? पहले तो यह कि आप उस चीज में अपडेट होईए अगर आप इसी चीज के वारे में बच्चे को पढ़ाना है तो आपको तो आना चाहिए तब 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 उसको पढ़ाएगे तो अगर इन केस आपकी मैट्स वीक है तो बच्चे के भले के लिए आप कम से कम कुछ जो तो अगर ऐसा कोई डर है या कोई वीकनेस है तो उसके लिए हम सजेस्ट करेंगे कि ट्यूटर या कोई वीकनेस है तो उसके लिए हम सजेस्ट करेंगे कि तूटर या कोई बड़ा वच्चा हो सकता है कोई पड़ोसी हो सकता है जो बच्चे को इस चीज के लिए गाइड कर सब्सक्राइब तो अगर ऐसा कोई डर है या कोई वीकनेस है तो उसके लिए हम सजएस्ट करेंगे कि ट्यूटर या कोचिंग है यह कर सकते हैं कोचिंग कर सकती है मेंजर फोर्स थरस्ट जो है बच्चे को तो यह हमने बात की monitoring की लेकिन कई बार ऐसा भी होता है, ऐसी situation भी आती है कि बच्चे का interest नहीं होता है या फिर बच्चा तमाम कोशिशों के बावजूद भी उस चीज को समझ नहीं पा रहा है, maths को समझ नहीं पा रहा है, calculations नहीं कर पा रहा है, ऐसे situation में पर उसको ग्या करना इसमें दो चीज़ अलग करनी चाहिए, एक तो बच्चे को समझ में आता है लेकिन वो interest नहीं दिखा रहा है, दूसरा बच्चा कोशिश कर रहा है लेकिन फिर भी नहीं कर पा रहा है, तो अगर हम पहली चीज को देखें कि बच्चे का interest नहीं आ रहा है, इंट्रेस्ट नह को मैठ्स की इंपोर्टेंट सिंजानी चाहिए, मैठ्स डे-to-day life में है, आप अगर खेलने जा रहे हैं तो वहां भी मैठ्स है, घर में खाना बन रहा है तो उसमें कितना प्रोपोरिशन दाल का है, कितना चावल का है, कितना पानी का, ये सारी चीज का मिक्षर है, तो वो ह कोशिश करिए, प्रॉपर वे में, उसके बाद भी आपको अगर उसमें इंप्रोव्मेंट नहीं लग रहा है, तो इस तरह की केसे में हम स्पेसिफिक लर्निंग डिसॉर्डर ये हम लोग सोचना चुरू करते हैं, SLD relating to mathematics, तो में भी बच्चा इंपेर्ड है, फुल भविष्य के लिए उसी शेत्र में बच्चे को प्रोमोट करते हैं कि करियर उस दिशा में जाए, ना कि maths as a career या maths as a basis of important career होगे इस डर को घटाने के लिए, इसको कम करने के लिए, पेर्ट्स क्या कर सकते हैं? पेर्ट्स ये करें कि सबसे पहले अपना डर घटाने, आप रिलाक्स होएं, घर का जो अट्मोस्फियर है वो एक supportive atmosphere हो ना कि harsh environment कि बच्चे ने बुरा परफॉर्म किया है तो बच्चे को इसा atmosphere कि बच्चे को समस्या है तो वो समस्या लेकर आपके पास आएगा ये सोच के कि मुझे यहां कुछ समधान मिलना है ना कि मुझे यहां डाट मार ये पिटाई होना है तो जब इस तरह का atmosphere होगा तो बच्चा खुलके आएगा बच्चे का self-confidence बढ़ाएं ये बच्चे हैं जिसको एक चीज नहीं आ रही थी मैंस नहीं आ रही थी इस पर हम लोग मिल के कोशिश करेंगे रादन कि तुम्हें मैंस नहीं आती है तुम बेकार हो निकम्मे हो या इस तरह का प्रोश तो अगर हम बात करें mental sharpness की तो बच्चों की mental sharpness बढ़ाने के लिए क्या कर सकते mental sharpness बढ़ाने के लिए कुछ तो general चीज है, general चीज जैसे की healthy home atmosphere, healthy parenting, बच्चे को पता है कि बढ़ी समस्या है, पेरेंट्स के पास जा सकते हैं बिना किसी डरियाख of care, दूसरा बच्चे की general physical health ठीक हो, खाने पीने का system ठीक हो, रेस्ट का system ठीक हो, बच्चे का all-round development हो, जिस सारी चीज़ों का एक integrated development हो, यह करना चाहिए, कुछ चीज़े होंके जैसे abacus classes अभी बहुत सारे होने लगी है, उसमे mathematical skill lab की generate होती है, बहुत सारे computer पे अप games आते हैं, educational cds आती है कि आपने वह लगा दिया और बच्चा उसमें लेकर रहा है और सीख रहा है, बहुत सारे cards इस तरह के specially आते हैं, कि कुछ नहीं तो बच्चा कंसे कम जोड तो रहा है, यह सबसे सिंपल आप सुडी ले लीजे, कि आपने पासा भेका तो फिर आप जोडेंगे तभी तो आप आगे बढ़ेंगे, या साप ने काट लिया तो नीचे आ गए, तो आप क्या करें, तो इस तरह से मैट्स को एक लोड के बजाए, एक पार्ट अफ लाइफ में कि उसको आप कोशिश करिये और कर ले जाएंगे, आप उसको एप रोत्राहन दीजिए, तो जादातर बच्च कर ले जाते हैं इस जीज को तो बरकुल सही का आपने मास को हमें पार्ट अफ लाइफ बना इसी के साथ आपको एक बार फिर से याद दिलाना चाहेंगे कि आप अपनी प्रॉब्लम्स, अपनी कोईरीज, अपना फीडबाक और अपने सजेशन्स हम तक पहुंचा सकते हैं फेस्बुक के जरिये हमारी फेस्बुक आइडी है facebook.etv.sangini यहाँ पर वक्त हो चला एक और छोटे से ब्रेक का, ब्रेक के उस पार आपको रखने के लिए फैशन में इन, हम लेकर आएंगे कुछ खास फैशन अपडेट्स तो कहीं जाएए गामत, देख दे रहे हमारा शो संगिनी for today's women अगर आप इस लुक को follow करना चाहते हैं तो आपको चाहिए एक red कलर की खुपसूरत टी-शिर्ट जिस पर इस तरह के prints हो